सबसे पहले आप जान लीजिए कि सीडलिंग की तैयारी कैसे करें। ये आप देख रहे हैं एक साल पुराना सीडलिंग है, जिसमें कि पॉली बैग पाँच और चार का लिया गया है, उसमें सारी मिट्टी भर देते हैं हम लोग और अमरूद के बीज को उस मिट्टी में डालते हैं और एक साल के बाद ये करीब करीब पेंसिल थिकनेस का हो जाता है। पेंसिल, अब आइए आपको बता दें कि इसी पे हम वेज ग्राफ्टिंग करेंगे। तो तकरीबन इस मिट्टी से करीब करीब पंद्रह सेंटीमीटर के आसपास इसको काट देते हैं और फिर हम ग्राफ्टिंग नाइफ से बीचों बीच हम काटते हैं। उसके बाद ये जो आप साइन स्टिक देख रहे हैं, उसको भी दोनों तरफ़ जो कैम्बियम लेयर है, एकदम चिकना करते हैं ताकि ये एक दूसरे में चिपक जाए। और इस चीरा को बीच में दोनों को लगा देते हैं और इस तरह पॉलीथीन से कस के हम लोग बाँध देते हैं। ये अब वेज ग्राफ्टिंग का पूरा प्रोसेस तैयार हो चुका है। अब इसके ऊपर हम कैपिंग कर देते हैं। ये कैपिंग करने से इसका मकसद है कि इसके अंदर ह्यूमिडिटी बनी रहे। चूँकि अभी हम जाड़े के मौसम में कर रहे हैं, जनवरी के आसपास, इसीलिए इसको कैपिंग करना बहुत ज़रूरी होती है। कैपिंग करने से ह्यूमिडिटी बनी रहेगी ताकि इसका जो बड है जल्दी से लीफ में बदले। इस मकसद से हम लोग कैपिंग करते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सारा कैपिंग किया हुआ है और इसका सही समय, ऐसे आप जाने तो last week of January to February होता है, लेकिन हम लोग एक्सपेरिमेंट के तौर पर अक्टूबर से शुरू कर चुके हैं, पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल पे। अक्टूबर महीने में एक से पंद्रह तक, फिर पंद्रह दिन के बाद नवंबर में, फिर पंद्रह दिन के बाद दिसंबर में। इस तरह हम लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि किस मौसम में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा। तब मैं किसान भाइयों को बता सकूँ कि सबसे उपयुक्त मौसम जो होता है वो फरवरी ही होगा या अक्टूबर नवंबर में भी आप कर सकेंगे। एक और जानकारी दे देना चाहता हूँ कि जो बड स्टिक हमने काटा, यानी कि साइन स्टिक, वो फरवरी के समय में कोई डिफोलिएशन की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, जहाँ तक कि अभी हम लोग जो करके देखे हैं उसमें 90 से 95 परसेंट का सक्सेस है। और अक्टूबर नवंबर में जो है हम लोग चूँकि डिफोलिएट कर रहे हैं, डिफोलिएट करने के बाद ही हम वेज ग्राफ्टिंग कर रहे हैं।